कल मेरे हस्बैंड का डोसा खाने का मन था तो मैंने सोचा Instantly Dosa कैसे बनाऊं। फिर दिमाग में आया कि क्यों ना मैं कुछ अलग तरीके का डोसा बना के खिलाऊं जो उनको पसंद भी आ जाए और डोसा का डोसा भी लगे और टेस्ट भी डोसे का आए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पहले डोसे के लिए चटनी, क्योंकि सांभर में टाइम लगेगा, इसलिए चटनी से डोसा सर्व करूँगी तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा लगेगा। सबसे पहले मैंने पैन लिया, पैन में थोड़ा सा Desi Ghee डाला और वन टेबल स्पून के करीब मैंने मूंगफली डाली कच्ची और, और वन वन टेबल स्पून मैंने उड़द Chane ki Dal को कपड़े में पोंछ कर डाल दिया इसमें और उसे रोस्ट किया। फिर थोड़ी देर बाद यानी कि एक मिनट बाद ही मैंने उसमें वाइट तिली एक टेबल स्पून डाल दी और उसे भी रोस्ट किया। फिर दो लाल मिर्च डाल दी और उसके बाद मैंने डाला वन फोर्थ कप के करीब Greated coconut. आपके पास अगर साबुत कोकोनट हो तो काट के भी इसमें डाल सकते हो या ग्रीन कोकोनट भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें आप चाहो तो लहसुन भी यूज़ कर सकते हो, यहाँ मैंने लहसुन नहीं डाला है, आप चाहे तो डाल सकते हो। फिर उसे रोस्ट करने के बाद ठंडा होने रख दिया है। फिर मैंने एक बाउल लिया, उसमें एक कप चावल का आटा, थोड़ा सा Chilli flex और टेस्ट के according नमक और दो हरी मिर्च चॉप करके डाल दी और थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी और आठ से दस करी लीफ लेके बारीक काट के डाल दी इसमें। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी, यानी कि जो मेज़रमेंट मैं बता रही हूँ बाउल से उसी मेज़रमेंट से आप बनाओगे तो आपका डोसा एकदम परफेक्ट बनेगा। यहाँ मैंने एक कप चावल का आटा लिया था तो इसमें हमने डाला है एक कप ही पानी। एक कप पानी डाल के पहले इसे चलाएंगे। चलाने के बाद हमारा ये बैटर अभी गाढ़ा है तो हम इसमें आधा कप पानी और डाल देते हैं। आधा कप पानी डालने के बाद हमारा बैटर फिर भी हमें थोड़ा सा गाढ़ा और लग रहा है तो हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी और डाल देंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से पतला बैटर तैयार कर लेंगे। इतना भी पतला नहीं होना चाहिए कि वो डोसा नहीं बन सके, जितना मैं बता रही हूँ उतना ही पानी डालें, यानी कि एक कप पानी और वन थर्ड कप के करीब पानी। और फिर इसमें हमने दो प्याज ली है छोटी-छोटी और उन्हें बारीक काट दिया है और इसमें डाल दिया है। फिर इसके बाद ये देखिए हमारी बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी हो गई है। अब इसे हम दो मिनट साइड से रख देंगे। तब तक ये हमने जो मसाला तैयार किया था ठंडा हो चुका है। इसे मिक्सर जार में डाल के हम पीस लेते हैं। और यहाँ मैंने थोड़ी सी इमली भिगोने रख दी थी गर्म पानी में, ये मेरी इमली भीग गई है। अब इसे भी इसमें मैं डाल दूँगी और टेस्ट के according नमक डाल के पीस लूँगी। अरे, यहाँ मैं काजू भूल गई हूँ डालना। आठ से दस काजू लिए हैं मैंने, इसमें डाल दिए हैं और इन्हें भी मैंने चटनी के साथ पीस लिया है। आप चाहे तो इसमें लहसुन यूज़ कर सकते हो काजू की जगह पर। और फिर ये चटनी पिस के तैयार हो गई है मेरी। अब मैंने एक पैन लिया है, तड़का पैन, उसमें Desi Ghee डाल के थोड़ी सी Makrani Rai और थोड़ी सी Carry leaf और एक लाल मिर्च छोटे छोटे टुकड़े करके डाल दिए हैं। अब इसका तड़का मैं चटनी में लगा दे रही हूँ, इससे चटनी का टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। अब चटनी बनाने के बाद मैंने तवे को गैस पे गरम कर लिया है और ये काफ़ी गर्म हो चुका है। फिर इसे मैंने घी से ग्रीस कर लिया है और ये बैटर डोसे का मैं इस पर ऐसे डाल दूँगी। आपको फैलाने की ज़रूरत नहीं है, ये इतना पतला है कि ये अपने आप एडजस्ट कर लेता है तवे पे। और फिर थोड़ा सा ऊपर से पक जाने के बाद मैं इसे घी से ग्रीस कर दूँगी। फिर थोड़ी देर बाद अच्छे से पक जाने के बाद इसे पलट देंगे। पलटने के बाद ये कुरकुरा सिक जाएगा और हमारा डोसा इंस्टेंटली बन के तैयार हो गया है खाने के लिए। और इसे सर्व कीजिए, आप खाइए, दूसरों को खिलाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। और फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कीजिए।